हाय, मैं हूं योशु, मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है।
थर्सडे के दिन बॉलीवुड एक्टर akshay kumar ने विजिट किया तुलल एलओसी डिस्ट्रिक्ट बांदीपोरा। बता दें कि ये जम्मू और कश्मीर का एक डिस्ट्रिक्ट है। वहीं उन्होंने वहां मुलाकात की बीएसएफ यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जवान्स के साथ। akshay kumar ने पूरा दिन इन जवानों के साथ बिताया। वहीं इसी के चलते उन्होंने एक करोड़ का डोनेशन भी किया स्कूल बिल्ड करने के लिए रिमोट विलेज में। बता दें कि स्कूल का नाम हरिओम रखा जाएगा, जो akshay kumar के पिता का नाम है। इसी मीट के चलते akshay kumar ने अपने सोशल मीडिया पर कुछ पिक्चर्स भी शेयर की, जिसमें हम उनको कैमोफ्लाज आउटफिट में देख सकते हैं। वहीं इन पिक्चर्स को शेयर करते हुए akshay kumar ने लिखा, spent a memorable day with the BSF India brave hearts guarding the borders today. Coming here is always a humble experience. Meeting the real heroes. My heart is filled with nothing but respect. Actress और मेंटल हेल्थ एडवोकेट दीपिका पादुकोण ने रिसेंटली अपने सोशल मीडिया पर लॉन्च किया है a chain of wellbeing guide. ये एक डिजिटल गाइड है जो फोकस करता है लोगों को सपोर्ट करने के लिए, उन्हें ओवरऑल ग्लूम और ओवरवेल्म से बचाने के लिए। सीधा सीधा कहें तो ये एक वेलबींग गाइड है। दीपिका पादुकोण ने INSTAGRAM का गाइड फीचर यूज़ किया चेन ऑफ वेलबींग को लॉन्च करने के लिए और उन्होंने साथ में लिखा a gentle reminder to take care. बता दें a chain of wellbeing guide जो है उसे ऑर्गेनाइजेशन यूनिसेफ इंडिया ने भी कोलैबोरेट करके ये चेन ऑफ वेलबींग गाइड को एक्ट्रेस के साथ लॉन्च किया है और बाकी ऐसे कई सारे डिजिटल इन्फ्लुएंसर्स भी हैं जो इसका पार्ट हैं। akshay kumar की फिल्म पृथ्वीराज के रिलीज़ से पहले काफ़ी कुछ चल रहा है। बता दें कि ये फिल्म फेस कर रहा है प्रोटेस्ट एक सेक्शन ऑफ पीपल के बीच में। एक्टर पृथ्वीराज चौहान के पीरियड ड्रामा में नज़र आने वाले हैं। वहीं ये film Miss World Manushi Chhillar का डेब्यू भी मार्क करेगा बॉलीवुड में, जो इस फिल्म में संयोगिता का कैरेक्टर प्ले करने जा रही है। लेकिन रिसेंटली सिटी चंडीगढ़ में एक स्ट्रॉन्ग डेमोन्स्ट्रेशन फेस किया गया इस फिल्म के अगेंस्ट, क्योंकि ये पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ पीपल चाहते हैं कि इस फिल्म का टाइटल जो है वो चेंज कर दिया जाए। इस फिल्म का टाइटल सिर्फ पृथ्वीराज ना हो बल्कि हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान हो, जो किंग का फुल टाइटल है, फुल नाम है, वो उस फिल्म का टाइटल हो। और इस कंट्रोवर्सी के बीच में अब akshay kumar भी बुरी तरह से फंस चुके हैं। बताया जा रहा है कि ये फिल्म पेंडेमिक के चलते अब फिफ्थ नवंबर 2021 इस साल को रिलीज़ होगा।
प्रियंका चोपड़ा एक ग्लोबल आइकन है। प्रियंका चोपड़ा आए दिन कुछ ना कुछ बड़ा अचीव करती हुई नज़र आ रही हैं और किसी ना किसी वजह से हेडलाइंस पर बनी हुई नज़र आती रहती हैं। बता दें कि हाल ही में प्रियंका चोपड़ा को अपॉइंट कर लिया है as a spokesperson for the reputed brand international lingerie brand Victoria's Secret. बता दें कि विक्टोरिया सीक्रेट एक बहुत ही रेप्यूटेड ब्रांड है all over the world. Victoria's Secret के जो फैशन वीक्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा फेमस माने जाते हैं। वहीं Priyanka Chopra one of the spokesperson है ऑल ओवर the world. कई सारे डिफरेंट डिफरेंट फील्ड से स्पोक्स पर्सन को अपॉइंट किया गया है और प्रियंका चोपड़ा उनमें से एक है। अमेज़ॉन प्राइम का one of the most first shows में से एक था इनसाइड एज। इनसाइड एज काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग शो था। इस शो में एंटरटेनमेंट, क्रिकेट और भी बहुत कुछ दर्शाया गया था जो फैंस को काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड रख रहा था। इस शो के दो सीजन्स अब तक सामने आ चुके हैं जो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रहे हैं। कहा जा रहा है कि थर्ड सीज़न भी पूरी तरह से शूट हो चुका था और अमेज़ॉन प्राइम के मेकर्स को ये पूरा सीज़न जो है वो दिखाया गया, लेकिन थर्ड सीज़न से इतने खुश नहीं हैं मेकर्स और चाहते हैं कि जो सीज़न थ्री है उसका मेजर पार्ट जो है उसे रीशूट किया जाए, क्योंकि अगर ये रीशूट नहीं हुआ तो इसे अमेज़ॉन प्राइम पर प्रीमियर नहीं किया जाएगा। ये फैंस के लिए काफ़ी बुरी खबर सामने आ रही है, लेकिन अगर इस मेजर चंक को रीशूट किया जाए तब जाकर अमेज़ॉन प्राइम पर ये थर्ड सीज़न फीचर किया जाएगा। बॉलीवुड सिंगर नीति मोहन जो हमें कई सारे रियलिटी सिंगिंग शोज़ को भी जज करती हुई नज़र आती हैं, नीति मोहन ने हाल ही में एक बेबी बॉय को जन्म दिया। उनके हस्बैंड निहार पांड्या काफ़ी ज़्यादा ब्लेस्ड फील कर रहे थे। इसके बाद बता दें कि हाल ही में थर्सडे नाइट को नीति मोहन ने अपने बच्चे का फर्स्ट ग्लिम्स शेयर किया और साथ ही में अपने बेटे का नाम भी रिवील किया। उन्होंने कुछ पिक्चर्स शेयर किए हैं अपने INSTAGRAM पर जो काफ़ी ज़्यादा अडोरेबल लग रहे हैं और साथ ही में उन्होंने ये रिवील किया है कि उन्होंने अपने बेटे का नाम रखा है आर्यवीर। इस पर कई सारे सेलिब्रिटीज़ ने भी रिएक्ट किया। anushka sharma ने लिखा, congratulations to the two of the most beautiful people. वहीं सिंगर हर्षदीप कौर ने लिखा, हुनर का छोटा वीर आर्यवीर। ताहिरा कश्यप ने भी हार्ट इमोजीज ड्रॉप किए कमेंट सेक्शन पर कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए इस कपल को। बॉलीवुड एक्टर अर्जुन रामपाल को मुंबई सिटी में हाल ही में स्पॉट किया गया एक सैलून के बाहर। वहीं बता दें कि अर्जुन रामपाल का ये लुक देखकर आप उनको बिल्कुल भी नहीं पहचान पाएंगे। पैपराज़ी भी काफ़ी हैरान हो गई थी अर्जुन रामपाल के न्यू लुक को देखकर। कुछ पिक्चर्स इंटरनेट पर ट्रेंड कर रही हैं जिसमें हम अर्जुन रामपाल का नया लुक देख सकते हैं। इस लुक में हम देख सकते हैं कि अर्जुन रामपाल ने अपने सारे बाल जो हैं उसे ब्लॉन्ड कलर करवा लिया है।
अर्जुन रामपाल ने मास्क पहना हुआ है, शेड्स पहने हुए हैं, लेकिन फिर भी वो इतने ज़्यादा डिफरेंट लग रहे हैं कि कोई भी उन्हें इस लुक में पहचान ना पाए। बॉलीवुड की one of the most famous dancer मानी जाती हैं Nora Fatehi. Nora Fatehi को अपने डांस मूव्स के लिए माना जाता है। वहीं बता दें कि नोरा अपने INSTAGRAM पर भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आती हैं और आए दिन फ़ोटोज़ और वीडियो शेयर करती रहती हैं अपने फैंस और फॉलोअर्स के साथ। बता दें कि Nora Fatehi ने एक नया रील शेयर किया है जिसमें उन्होंने एक बैगी सा जैकेट पहना हुआ है, बड़ा सा जैकेट पहना है और उसके बाद वो अपने आप को बिकिनी में दिखा रही हैं, लेकिन काफ़ी फ़नी और अलग अंदाज में उन्होंने इस बैगी क्लोथ्स के ऊपर ही बिकिनी पहन लिया है, जिसे फैंस देखकर काफ़ी ज़्यादा हंस रहे हैं और इस वीडियो को भी इंजॉय कर रहे हैं। जैसे ही नोरा ने ये वीडियो शेयर की, वैसे ही फैंस के फ़नी कमेंट्स सामने आने लगे। रूमर्ड कपल कैटरीना कैफ और विकी कौशल फाइनली अपना रिलेशनशिप खुद से कंफर्म करने जा रहे हैं। बता दें कि ऐसा कहा जा रहा है कि करण जौहर का most controversial talk show coffee with Karan का नया सीज़न सामने आने वाला है। करण जौहर इस न्यू सीज़न की प्लानिंग कर रहे हैं। वहीं करण जौहर चाहते हैं कि नए सीज़न के फर्स्ट गेस्ट हों विकी कौशल और कैटरीना कैफ, दोनों फर्स्ट गेस्ट हों और साथ ही में अपना relationship coffee with Karan talk show में कंफर्म करे फैंस के लिए। वेल, ये दो बड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है। एक ये है कि कैटरीना कैफ और विकी कौशल फाइनली अपना रिलेशनशिप कंफर्म करने जा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ करण जौहर का talk show coffee with Karan एक नया सीज़न लेकर सामने आ रहा है। Bollywood actor akshay kumar finally अपना डिजिटल डेब्यू देने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। बता दें कि akshay kumar एक सीरीज़ में नज़र आने वाले हैं और इस सीरीज़ का नाम होगा दी एंड। दी एंड जो सीरीज़ है उस पर शूटिंग जो है इस साल के अंत से शुरू हो जाएगी। 2021 के एंड से इस सीरीज़ की शूटिंग akshay kumar शुरू कर देंगे। वहीं प्री प्रोडक्शन वर्क जो है वो फुल स्विंग में चल रहा है। ये एक एक्शन पैक्ड थ्रिलर सीरीज़ बताया जा रहा है जिसका बजट काफ़ी ज़्यादा मैसिव है ओटीटी प्लेटफॉर्म के चलते।
आज के लिए इतना ही। लेटेस्ट Bollywood News और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.